Hello everyone, welcome back to my channel. So आज आ गए हैं एक नए वीडियो के साथ आपके सामने। आज का जो हमारा वीडियो है वो कुछ इस प्रकार से है कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Dabur Chawanprash के बारे में। सो, chyawanprash इस टाइम, क्योंकि आपको जैसे पता है कि अभी सर्दी का मौसम चल रहा है, ठंडी का मौसम चल रहा है, तो chyawanprash हर घर में यूज़ होता है, डेली प्रोडक्ट है। तो इसी के बारे में हम कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। तो बेसिकली या इस chyawanprash तो आ, बहुत सारे कंपनी के आते हैं, लेकिन जो मेरे पास है वो है Dabur Chawanprash. ओके, डाबर एक आयुर्वेदिक कंपनी है जो कि बहुत सारे अलग औषधियाँ बनाती हैं, मेडिसिन बनाती हैं एंड इसके अलावा भी कुछ चीज़ें बनाती हैं। तो डाबर पे आप ट्रस्ट कर सकते हैं, आज की नहीं है, मार्केट में बहुत पुरानी कंपनी है, आप इस पे अच्छे से ट्रस्ट कर सकते हैं। एंड इसके जो chyawanprash है जो मेरे पास है वो है two fifty M G and इसका जो प्राइस है वो है ninety nine rupees. Okay, and मुझे ये नाइन्टी रुपीज़ का पड़ा। आप ज़रूर जहाँ डिस्काउंट की बात करिएगा। एंड इसके बाद इसका आधा के जी का पैक, आधा के जी का पैक आता है, यानी फाइव हंड्रेड ग्राम का, तो वो समथिंग अराउंड one ninety five rupees का आपको पड़ता है। एंड एक के जी का जो प्राइस है वो थ्री ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास है। एंड इसमें ये chyawanprash एक शुगर फ्री भी आता है, सो जो डायबिटिक पेशेंट उसको यूज़ करते हैं उनके लिए अलग आता है, और जो नॉर्मल हैं, जो पर्सन है, जो बच्चे हैं, ओके, एडल्ट्स हैं जिनको डायबिटीज़ नहीं है उनके लिए ये नॉर्मल chyawanprash है, एंड जिनको डायबिटीज़ है उनके लिए शुगर फ्री chyawanprash आता है। सो chyawanprash एक आयुर्वेदिक औषधि है एंड इसके अपने एक आयुर्वेद में क्लासिकल फार्मूला है जिसके बेसिस पे इसको chyawanprash को तैयार किया जाता है। एंड इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट यूज़ हुए रहते हैं ये सारे ही नेचुरल चीज़ें, आयुर्वेदिक चीज़ें, आयुर्वेदिक औषधियाँ इसमें यूज़ होती हैं। एंड इसमें विटामिन सी भर भर के यूज़ हुआ है। इसमें बहुत सारी औषधियाँ यूज़ हुई हैं एंड ये सबको मिला कर के एक फार्मूले के तहत इसको तैयार किया गया है इस chyawanprash को। अब सो, अब बात कर लेते हैं chyawanprash के यूज़ के बारे में। सो, आजकल के लाइफ में हमारे घर में chyawanprash as a daily product daily use होता है। सो, इसके कुछ कॉमन यूज़ हम देख लेते हैं। तो पहला यूज़ है chyawanprash का, वो है इम्यूनिटी बूस्टर का काम करता है ये, यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। सो इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है। इसमें आपको सारी आयुर्वेदिक औषधियाँ यूज़ की गई हैं और इसमें विटामिन सी इसमें बहुत ज़्यादा कंटेंट में यूज़ किया गया है, जिसके वजह से और इसमें इम्यूनिटी को बढ़ाने की क्षमता है। और साथ ही इसमें जो अन्य औषधियाँ यूज़ की गई हैं इससे भी आपको इम्यूनिटी बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलता है। एंड दूसरी बात है कि इस टाइम पे सर्दी का मौसम चल रहा है, ठंडी का मौसम चल रहा है, तो सर्दी जुकाम खांसी की समस्या काफ़ी कॉमन है बाज़ार में। आपको हमारे अभी आपको ठंडी के टाइम पे आपको क्लिनिक में, हॉस्पिटल्स में सर्दी खांसी जुकाम की समस्या काफ़ी आम बात हो गई है। तो जिनको सर्दी जुकाम खांसी है, गले में हल्की खराश होती है, तो वो chyawanprash का सेवन ज़रूर करें सुबह और शाम में। इवन जिनको सर्दी जल्दी लग जाती है, जिनको सर्दी जुकाम जल्दी लग जाती है, ठीक है, थोड़े थोड़े टाइम पे उनको सर्दी जुकाम की समस्या बारह महीने बनी रहती है, वो बारह महीने chyawanprash का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसी कोई chyawanprash का इस्तेमाल आप बारह महीना कर सकते हैं। ऐसा ये मिथ है कि आप ये ऐसा भ्रम है कि chyawanprash का इस्तेमाल हमें केवल सर्दियों के टाइम पे किया जाता है, ऐसा कुछ नहीं है। आप chyawanprash का इस्तेमाल बारह महीना कर सकते हैं। तो जिनको सर्दी जुकाम की खांस, सर्दी जुकाम खांसी, छींकना या फिर उनको अगर किसी से डस्ट से एलर्जी या किसी चीज़ से एलर्जी हो जिनके वजह से उनको जुकाम बार बार हो जा रहा हो, तो वो इनको बारह महीना आप ले सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा इसमें आपको राहत मिलेगी। आपके लिए chyawanprash को प्रयोग करना काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसके बाद जो बड़े बुज़ुर्ग लोग हैं वो इस टाइम पे सर्दियों में, क्योंकि उनको chyawanprash की सख्त ज़रूरत है, क्योंकि आ, क्योंकि वो बूढ़े हैं, उनको उनकी इम्यूनिटी जो है वो कमज़ोर हो गई होगी, इस वजह से वो chyawanprash का डेली यूज़ करें। अगर वो chyawanprash का प्रयोग डेली करते हैं तो उनकी सेहत के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद पहुंचता है ये। एंड इसके बाद जो है तो chyawanprash को आप यूज़ करने से आपकी शरीर में डेली एनर्जी बना रहेगा, यानी आलस आपको नहीं लगेगा। कई बार होता है आपको आलस लगता है, काम करने में मन नहीं लगता है, तो अगर आप chyawanprash का इस्तेमाल करेंगे सही तरीके से तो आपको काम करने में मन लगा रहेगा, आपको एनर्जी प्रॉपर बनी रहेगी। एंड इसके बाद जो इसका chyawanprash का प्रयोग है, यूज़ है, वो है कि आपके बालों के लिए, क्योंकि इसमें विटामिन सी है और इसमें जो अन्य औषधि हैं ये आपके बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा सही है। आपके हेयर फॉल को ये रोकता है और नए हेयर को लाने में ये मदद करता है। इसके बाद स्किन के लिए भी ये काफ़ी ज़्यादा सही है, क्योंकि सर्दियों के टाइम पे आपके स्किन में ड्राई होने लगती है, आपकी स्किन में तरह तरह की प्रॉब्लम आने लगती है। तो अगर आप इसका प्रयोग, आप सेवन इसका सही तरीके से करेंगे तो आपकी स्किन की समस्या भी इससे ख़त्म होने की ख़त्म हो जाएगा। सो ये आपके स्किन के लिए भी बहुत सही है। इसके अलावा भी chyawanprash आपको अन्य बीमारियों में बचाने में आपको हेल्प मदद करता है। अब बात कर लेते हैं कि chyawanprash को का डोज़ क्या है, इसको कैसे खाना है, इसको कैसे लेना है। सो chyawanprash को लेने का तरीका यही है, इस पे आपका वैसे भी आपका मेंशन है आपका डोज़। अगर आप एडल्ट हैं तो आपको एक चम्मच आपको लेना है। एक चम्मच के बाद आप दूध पीते हैं तो आपका इसका असर काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। और नहीं तो अगर आप दूध नहीं पी सकते हैं तो आप गुनगुना, हल्के गुनगुना पानी पी लीजिए और इसको आप सुबह और रात में यूज़ करेंगे। एंड जो छोटे बच्चे हैं उनको आधा चम्मच देना है तो दो टाइम पे। उनको भी सेम आप दूध के साथ या फिर हल्के गुनगुने गर्म पानी के साथ आप दीजिए, आपको इसका रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा मिलेगा। और पैकिंग इसकी जो डब्बे हैं इस्तेमाल करने के बाद अच्छे से इसको आपको टाइट बंद करना है, ज़्यादा लूज़ आपको नहीं छोड़ना है। तो ये था यूज़ Dabur Chyawanprash का। Hope you like the videos and if you like the videos please like, share and subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।